जीतने का_नजरिया। यह कहानी बिहार के पंखपुर गांव की है। बात उस वक्त की है जब बिजली का आविष्कार नहीं हुआ था। सभी लोग घरों में प्रकाश के लिए केरोसिन की चिमनी का इस्तेमाल किया करते थे। अंधेरे में उस गांव में रात को क्या होता किसी को ये मालूम नहीं होता था। ऐसा कहा जाता है कि पंखपुर में रात को एक बड़ा राक्षस आता था जो हमेशा किसी न किसी जानवर को नुकसान पहुंचाता था। पूरे गांव के सामने यह समस्या थी कि इस मुसीबत से कैसे निपटा जाए। इसी बात को लेकर गांव में कोई न कोई सभा चलती रहती। कुछ दिनों के बाद पंखपुर में कोई पढ़ा लिखा लड़का रहने के लिए आया। जब उसको पता चला कि इस गांव में राक्षस आता है तो उसने गांव वालों को इकट्ठा किया और बोला कि अगर आप चाहो तो हम इस राक्षस को मिलकर मार सकते हैं। गांव वाले उसकी बात से सहमत हो गए, लेकिन उनके सामने यह समस्या थी कि उसको मारेगा कौन। उस लड़के ने कहा कि यह हम सबकी समस्या है और हम सभी को ही निपटना है, इसलिए हम सब मिलकर उसको मारेंगे। उस लड़के ने अपनी तरफ से एक योजना बताई कि वह राक्षस बहुत बड़ा है, इसलिए वह कहीं पर छुप नहीं सकता और न ही किसी गली में जा सकता है, इसलिए हम सभी लोग छुप छुप कर पत्थर फेंक फेंक कर मार देंगे। सभी गांव वाले सहमत हो गए और रात का इंतजार करने लगे। रात को जब वह राक्षस बाहर आया तो उसको सभी गांव वालों ने मिलकर मार डाला। अब पंखपुर के लोग खुशी खुशी रहने लगे। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि संगठन में ही शक्ति है।